जै गुर्देर, मैं जीव आत्मा, इस शरीर का नाम शिरिश्मनी, पांच बातों से मैं बहुत प्रभावित हुबा, स्वास्त, शक्ति, आनन, त्यान और प्रेन, प्रत्य एक व्यक्ति को ये पांच वस्तों की आवशक्ता होती है, शरीर को स्वस्त रखने के लिए, आध्यात्मिक रूप से स्वस्त वो है, जो सोव में स्थित है, वही स्वस्त है, शरीर को स्वस्त रखने के लिए, मल की शुद्धी आवशक्त, लेकिन हमारी सोज थी कि हम दवा से ठीक होते हैं दूसरा है शक्ति हमारी सोच थी कि भोजन में शक्ति है लेकिन मुझे ये समझ आई और अनगोव आया है कि शक्ति भोजन में नहीं शक्त भोजन में भजन है शक्ति विश्राम में है दुनिया समझती है आनंद धन में है लेकिन आनन बांटने में हैं जो ग्यान हमें मिलाए हम सब को बांटते हैं या जो वस्तु हमारे पासे हम सब को वित्रित करते हैं तो आनन मिलता है पूरी दुनिया समझती है कि ग्यान पुस्तकों में है लेकिन ग्यान ध्यान के द्वारा मिलता है समस्त तिर्थंकरों ने ग्यानि पुरिशों ने रिशियों मुनियों ने क्यान ध्यान के द्वारा प्राप्ट किया और लोग समझते हैं कि प्रेम परिवार में मिलेगा परिवार में कर्तवे का पालन है प्रेम परमात्मा के अंदर है कि अपनी ही आत्मा में बेठे पर्मात्म में है इन पांच बातों को मैंने फॉलो किया मेरे जीवन में हर समय आनन, शांती, सुख, समरिधी की प्राप्ती है 2012 से मैं मुझे एक प्रयोग मिला मेरे शरीर तपस्या करने के बावजूद, एक अंदर करने के बावजूद भी मेरे शरीर का बढ़ते जा रहा था तो मुझे ये निसका मिला, मैंने 70-30 इसको फोलो किया कि 70 प्रतिशद शरीर में लिक्वीड और 30 प्रतिशद भोजन हो और उसमें अधिकांश भोजन प्राक्रतिक हो तो उससे मैंने अपने शरीर का वजन करीब 12-13 किलो वजन कम हो और तब से 10 साल से 65 किलो वेट में मैंटेन था अभी अचानक एक बार प्रदीप शाह से चर्चा हुई और उन्होंने उसी थियोरी को पुना बताया कि नेचर ला एंडाइट सिस्टम के अंतरगत प्राक्रतिक नियमों के नसार हम पांचों विगय का त्या कैसे कर सकते हैं अगनी रहित और अनाज रहित भोजन के कैसे अपन जीवन जी सकते हैं लंबी चर्चा के पस्चात मैंने एक प्रयोग करने के लिए इस प्रद्धति को अपनाया और करीब दो से धाई मैने मैंने प्रयोग किया कि प्राक्रतिक भोजन उपवासित्यादी के उपर रह करके शरीरिक, मानसिक और अध्यात्मिक स्वस्ता प्राक्रक्र की 24 गंटे शरीर हलका रहता है और जीवन में हर समय आनन, शांती, लिहान की शमता बढ़ गई और आरंब समारंब रहित याने घी, तेल, दूद, दई, मक्षन, मिठाई, आदे से वंचित रहते हुए भी उतनी ही शक्ती, उतनी ही स्पूर्ती के साथ और अनाज रहित भोजन करके भी हम जीवित रह सकते हैं, अच्छी तरह तप कर सकते हैं, अच्छी तरह साधना कर सकते हैं और अगनी से ही भोजण को प्रासुक बनाया जाता एसा आवश्यक नहीं है। हमारे शास्तरों में अनैक विदिया हैं कि जिससे हम भोजण को प्रासुक बना करके ले सकते हैं और शरीर को स्वस्त बना कर और एनिमल प्रोड़क्ट के बिना भी हम अपने जीवन को प्राकृतिक भोजन के साथ रह सकते हैं यह मेरा अनुभव है और हमारे गुर्देव आचारे भगवन भी काफी इस पद्दती को अपना करके अपने शरीर स्वास्त असी वर्ष के उम्र रहे हैं मैं समग्र समाज को यह प्रेरणा देना चाहूँगा कि आप ज्यादा से ज्यादा इस प्राकृतिक भोजन पर रह करके आरम समारंब रहित हो करके अपने शरीर को स्वस्त रखते हुए अपने जीवन में आनंद, शांति, सुक और जीव का ध्यान करके आत्मा से प इसका कारेक्रम को स्पेशली जहन समाज में सादो संतों के पास पहुच करके वो प्रेरणा दे रहे हैं और अनेक पेशन्ट मुझे मिले हैं जिनकी कैंसर तक के रोग इस स्वो प्रतिशत प्राकरतिक नेचर पर रहे करके मल की शुद्धी करके उन्होंने अपने रोगों क ने अपनाएगा तो हमारी सादो समाज काफी स्वस्त रहे करके अपनी सादना में बहुत आगे बढ़ सकती है ओम शान्ती सबका मंगल हो कर दो